हेलो फ्रेंड आज मैं एंबॉक्सिंग करने उला हूं इस आउजा की एंप्लीफायर की जो की है जो की मुझे पड़ा है एक थाउजन रुपीज का और इस वीडियो को लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना और इसकी फटावट से एंबॉक्सिंग स्चार्ट कर लेते ह कि इनकी फटा पार्ट से बोक्सिंग कर लेता है यह जो опять मैंक बाटर कर जो लागें हूं और यह माईक के उपर जो लगेगा यह माईक का मैक ने साथा हूं यह चाछे माईक हूं यहां पर सबसे पहले हमें मिल जाती है मैनुल और यह इसके साथ में यहां पर फटाफट के निकाल देते हैं यहां पर रिमोट में बैटरी इस इंस्टॉल कर लिए है अब यह रिमोट सेटप हो चुका है और यह बैकरी अभी यहीं रखते हैं यहां पर सबसे पर देक और यहां पर एक माइक है मिल जाता है जो और आप देख सकते हैं पूरा बॉक्स का लिए हो चुका है और यह माइक को निकाल में पर इंसाइड रख देते हैं यह माइक में इसके साथ बैकरी में लेती हैं और इस माइक में यहां पर आउफ को स्विच है और इस सब्सेट पर लेडी लगी हुई है तो यह अन अफ को स्विच है यहां पर LED लगी हूँ यह मैं आपको दिखा देता हूँ प्लस माइनस देख लेते हैं यह आप मैं इस्ट्रॉल करती है यह आप देख सकते हैं यह LED अभी ब्लिंग की थी तो अभी साइड अब देते हैं जो जो मैं सिट अप करती जा रहा हूँ इस्ट्रॉमेंट साइड कर लेते हैं और इसमें यहां पर वायर है तो यहां पे इस वायर को भी खोल लेते हैं यह वायर है यहां पे इस साइड पे यह चार्जिंग वायर है अगर आपके डेक में बैट्वी नहीं है तो भी आप इसे लगा की यूज कर सकते हैं तो यहां पे बैग है इस साइड पे यह बैग है इस आउजा का और इसके अंदर और इस साइड पर माइक जगाते हैं तो इस साइड पर दूसरे माइक की जगा है यह आप बॉटल बॉटल भी इस पर लगाते हैं से अब में डेक दरख कि तो इस साइट पर एक नोटेस दिया हुआ है जब भी आप इसे पहली पहली बार यूज़ करें उससे पहले जो मैंने आपको यह चार्जिंग वार दिखाई थी उससे आप इसे टैन आवर्स के लिए चार्ज कर लीजिए वरना इसमें बैक्टरी नहीं आती है इसमें यह नोटेस है यहां पर यहां पर पीछे कर देता हूं एं और यह एंप को सबसीं पहले दिखा देता हूं वह न要गी है और यहां पर कुछ wires है जो से connected है यहां पर यह लिख है कि अगर आप इसे first time यूज़ करते हैं तो connection चेक कर लीज़े मैं इसे already check कर चुका था connections को यहां पर battery बंद कर देते हैं और अभी यहां पर इसके switches है और यह handle है आप कहीं भी से लेके जा सकते हैं अब मैं आपको स्विच के बारे में और इसके बारे में बात कर लेते हैं यहां पर मैंने आपको दिखाया था जब भी आप इसे चार्ज करते हैं तो इसमें यह charging LED चलती है और यह डिस्पले है और यहां पर on off के switch है और यहां पर इनके left right करने के switch है यह दोनो और यहां पर volume up down के switch है यह recording recording pause on भी कर सकते हैं से और यहां पर एक एंटीना दे रखा है इसका यहां पर eco है जब भी आप माइक यहां फिर कुछ भी करनेक करते हैं तो यह आप eco on कर सकते हैं अगर आपको और ज़्यादे लाउट रही है यह और से नहीं है यह तोन है आपकी थोड़ी आवा इसे sound है यह आप इससे 12 वोल्ड की चार्जे से भी आप इसे चार्ज कर सकते हैं चला सकते हैं और यहां पर कुछ और पोर्ट है यह इसका charging port है जो मैंने आपको देखाया था और यहां पर SD लग जाती है यह USB है यह आक्सन है जिससे यह आक्सन से कंट्रोल होता है यह आक्स कोई external speaker connect करना हो तो आप इससे भी connect कर सकते हैं और यहां पर आगे की बात कर लेते हैं इसके साथ जो मैंने आपको माइक दिखाया था यह wireless माइक है और इसकी volume यहां से tone change हो जाती है तो मैं आपको एक बार on करके यहां से दिखा दिता हूँ यह on off का switch है अब भी हम इसे on कर लेते हैं यहां पर red color की है और यहां से जो है पीछे डिस्प्ले का बटन है आप इसे two second तक प्रेस करके रखेंगे तो डिस्प्ले on हो जाएगी अब आपको कोई चीज करने के जोतनी आपको simply mic जो है इस तरह से on करना है और यह connect हो चुका है तो यहां पर LED है एक और जब मैं आप देख सकते हैं मैं इसे जब बटन को नीचे किया तो LED बंद हो चुकी है और जैसी मैं इसे on करता हूँ तो आप देख सकते हैं यह से pair हो चुका है आपको simply on करना है और कुछ भी नहीं करना है तो यहां पर मैं इसकी थोड़ी टोन बढ़ा लेता हूँ यहां से कंट्रोल है तो आप देख सकते हैं मेरी जो आवाज है वो बढ़ चुकी है मैं इक को थोड़ा बंद कर लेता हूँ तो अभी मैं इसके पार्ट्स लगा चुका हूँ आ यहां से आप दिख सकते हैं इस जो है इस जो है यहां से आप देख सकते हैं इस जो है यह मैंने फिलिप कार्ट से खड़ीदा है और इसको माइक है वो इसके साथ फ्री मिला है मैं आपको दूसरा भी माइक कनेक करके एक बर दिखा दूँगा और रिमूट से मैं आपको भी ब्लूटूट चलाके एक बर दिखा देता हूँ तो मैं अभी आपको Bluetooth सेट अप करके दिखा देता हूँ यहां से आप देख सकते हैं मोड है तो मैंने इस में अभी Bluetooth सेट कर लिया है Bluetooth मोड पे आ चुका है अब की LED चल चुकी है अब मैं फोन पे जाके यहां पे see all devices में यहां पे मैंने आहूचा आ गया है अब देख सकते हैं connect हो गया है active यहां पे अभी मैं आपको इसा भी song प्ले करके दिखा देता हूँ तो मैं भी NCS के song प्ले करके आपको दिखा देता हूँ तो आप इसमें जो है पीछे background में टोल लगाके इसमें आप कोई भी आप song चाहे तो आप प्ले कर सकते हैं तो अब पीछे से आप देख सकते हैं मैं पीछे background में टोन चुल जी और मैं पीछ माइक से बोल पा रहा हूँ और चाहे तो आप जो माइक बीस के साथ किनेक कर सकते हैं एक wireless वाला जो इसके साथ मिला है और मैं आप एक माइक लगाके भी कर सकते हैं तो अभी मैं आपको इसके जो है डब बॉक्स दिखा देता हूं तो अभी मैं आपको इसके बॉक्स दिखा देता हूं तो फ्रेंड मैं आपको इसके फीचर देखा सकता हूं आप देख सकते हैं यहां पर रिमोट है बैटरी है और रीडर है ब्लूटूथ कनेक्शन है अम्प्लीफायर है और एस और स्सडी भी लग जाती है और यहां पर माइक भी है यहां पर इसका जो प्राइब यहां पर आप अमाउंट देख सकते हैं एक थाउजन थ्री अंडर फटी है तो यह मुझे एक थाउजन का पड़ा है यह डेख और यहां से भी यहां पर इसके साथ माइक है रिमोट है और यह डेक है जो की मैं आपको दिखा चुका तीन और चाहिए तो आप इसे वह डूल की चार्जर से भी चला सकते हैं और लाइक करने इस वीडियो को शेयर करना और ज्यादा से जादा सब्सक्राइब करना और शेयर करना दूसरों को